नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सभी लोगों का हमारा prabhuvlog में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को हम बताएंगे कि चंपई सोरेन के बीजेपी में शामिल होने से जेएमएम को कितना नुकसान होगा नहीं होगा, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो काफ़ी दिनों बाद हमारा ये वीडियो आ रहा है, तो आप लोगों को हम बताएंगे कि जो कोल्हान में जो चौदह विधानसभा सीट है उसमें से बीजेपी के पास एक भी विधानसभा सीट नहीं है और केवल एक सीट आप निर्दलीय लिए हैं, बाकी बात आपका कांग्रेस और जेएमएम के पास है। क्योंकि अगर अभी कयास वैसे लगाए जा रहे हैं कि वे बीजेपी में शामिल होंगे, लेकिन अभी तक हम जब तक हम वीडियो बना रहे हैं तब तक अभी बीजेपी में शामिल ये नहीं हुए हैं। लेकिन तमाम सारे मीडिया और न्यूज़ चैनलों में न्यूज़ चैनलों में आप देख सकते हैं कि वहाँ पर बीजेपी में शामिल होने की बात कही जा रही है। अगर वो शामिल होते हैं तो इसमें बीजेपी या जेएमएम का कितना नुकसान हो सकता है। देखिए, अगर आप कोल्हान रीजन में अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर हो समुदाय लोगों की जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है और वहाँ पर बीजेपी को ज़्यादा वोट नहीं पड़ती है। ये चीज़ आपको अगर पूरे वोट जो आप बीते समय में जो भी इलेक्शन हुए हैं वो चीज़ आप डेटा एनालिसिस को आप देख सकते हैं कि बीजेपी वहाँ पर बहुत कमज़ोर है और वहाँ पर बड़े नेता के रूप में अभी तक बीजेपी का जो बड़े नेता के रूप में अभी तक कोई नहीं है वहाँ पर। और अगर वो बीजेपी में शामिल होते हैं तो जेएमएम को को ज़्यादा नुकसान होने की संभावना नहीं दिख रही है। अगर आप वहाँ पर सिंहभूम या चाईबासा, सरायकेला आसपास अगर आप देखते हैं और तमाम सारे जो कोल्हान के क्षेत्रों में अगर आप घूमते हैं तो सबसे ज़्यादा अगर वोट पड़ता है तो वहाँ पर जेएमएम को ही पड़ता है। अगर आप जैसे देखे होंगे कि वहाँ पर कहीं बार कांग्रेस गठबंधन करती है, अगर आप कांग्रेस समर्थकों की संख्या भी अगर आप देखते हैं तो कोल्हान में काफ़ी कम है। सबसे ज़्यादा अगर वोट सबसे ज़्यादा अगर कोल्हान में किसी पार्टी का अगर समर्थक है तो वहाँ पर आपको जेएमएम का लोग ही नज़र आएंगे। अगर आप हो लोगों से आप अधिकतर मिलिएगा तो गिने चुने लोग ही आपको बीजेपी को वोट करते हुए पाएंगे। अधिकतर अधिकतर आ वो लोग जेएमएम को ही सपोर्ट करते हैं। और अगर आप जो शहरी क्षेत्र अगर या चाईबासा सरायकेला का जो शहरी क्षेत्र में अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर अधिकतर थोड़ा बहुत आपको आ, जो बीजेपी पे बीजेपी के जो समर्थक है वो आपको नज़र आएंगे। लेकिन आपको रियलिटी अगर आप देखना है तो गांव इलाकों में अगर आप देखते हैं तो आदिवासियों से मिलिएगा तो आपको वोट सबसे ज़्यादा जेएमएम का ही मिलेगा। अगर जेएमएम को लोग ही पसंद करते तो वैसा आदमी आपको नज़र आएगा। तो अगर आप जेएमएम वो शामिल होते हैं तो अगर इस बार की अगर आप आ, अगर वो बीजेपी में शामिल हो जाते हैं, लेकिन चूँकि अभी तक हम जब तक हम वीडियो बना रहे हैं तो अभी तक वो बीजेपी में शामिल नहीं हुए हैं, लेकिन अगर वो बीजेपी में शामिल होते हैं तो जेएमएम में चंपई सोरेन का ही अधिकतर नुकसान होते हुए हम लोगों को नज़र आ रही है। जैसे हम लोग हम लोग चाईबासा में रहते हैं तो और अगर आप देखते होंगे कि यहाँ पर जो बीजेपी को बहुत पहले लोग कुछ हद तक उनको पसंद करते थे, लेकिन अभी फ़िलहाल तो अगर आप इस बार भी अगर विधानसभा सीट भी, अगर विधानसभा का जो चुनाव भी अगर होंगे तो वहाँ पर आ, मुश्किल से अगर चौदह में से मुश्किल से दो या तीन सीट ही हो सकता है कि बीजेपी जीत सकती है, लेकिन उससे ज़्यादा आपका सीट अगर कोई अगर सबसे अधिक जीत सकती है तो कोल्हान में वो जेएमएम ही है। अगर आप सिंहभूम का ही, आपका पश्चिम सिंहभूम जिला का ही अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर बीजेपी को लोग ना के बराबर वोट देते हैं, कुछ लोग ही देते हैं और अधिकतर सबसे ज़्यादा जेएमएम के लोग, अधिकतर लोग सबसे ज़्यादा जेएमएम को ही वोट देते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आने वाले चीज़ में भी जो भी राजनीतिक मुद्दे या ज़रूरी बातें होंगे तो आपको हम वीडियो के माध्यम से बताएंगे। लेकिन जो ये अभी राजनीतिक जो बातें हैं ये आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।